भोपाल से भाजपा प्रत्याशी साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने कहा कि भगवाधारियों को किस तरह से आतंकवादी बताकर मुझे जितनी यातनाएं दी गई है, मैं वे सब जनता के बीच लेकर जाऊंगी। इसी के साथ भगवाधारियों को आतंकवादी किस तरह से बताया गया है ये भी जनता को बताया जाएगा। बीजेपी के पंद्रह साल के शासनकाल और दिग्विजय के शासनकाल दोनों के बीच का अंतर भी जनता के सामने रखा जाएगा। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
भोपाल से टिकट मिलते ही भाजपा प्रत्याशी साध्वी प्रज्ञा ठाकुर पूरे आक्रामक मूड में नजर आ रही हैं। लिहाजा प्रज्ञा ने चुनावी राजनीति बनाने के साथ साथ उन मुद्दों पर भी अध्ययन कर लिया है जिन्हें वो जनता के बीच में लेकर जाएंगी। प्रज्ञा ठाकुर ने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि हिंदुत्व के साथ अपने महिला होने और कथित अत्याचार को मुद्दा बनाने की बात कही है। साध्वी ने कहा कि हम धर्म युद्ध के लिए निकले हैं। कांग्रेस द्वारा मुझे भगवा आतंकी की संज्ञा देना मेरा मुख्य चुनावी मुद्दा होगा। मुझ पर आतंकी होने का आरोप लगाकर बहुत प्रताड़ित किया गया है। जो मेरे साथ हुआ, क्या गारंटी है कि वे आगे किसी और के साथ नहीं करेंगे।
प्रचार प्रसार की हमारी पूर्ण तैयारी है। सबके मनों में जो एक देश का भाव है, जो इन लोगों ने, कांग्रेसियों ने इतने वर्षों से जो देश को भ्रमित किया है, धर्म पर कुठाराघात किया है, राष्ट्र धर्म पर कुठाराघात किया है, इन सब चीजों को लेकर के मैं समाज में जाऊंगी। और मेरी तैयारी इसलिए भी है कि मैं सिर्फ और सिर्फ सबके मनों को जान करके और अपनी बात कहूंगी, क्योंकि मैं चाहती हूं कि नेतृत्व तो ऐसा हो कि लोगों तक हो, वो लोगों तक पहुंचे। हम ये नहीं चाहते कि हम आज आपको भ्रमित कर दें और कल हम आपसे मिले भी नहीं, ये मेरा विषय नहीं है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि हर व्यक्ति से हमारा आपस में संपर्क हो। हम धर्म युद्ध के लिए निकले हैं, हम किसी भी चीज को कठिन नहीं मानते हैं, हम अपने उद्देश्य को लेकर निकले हैं। और जिसका पक्ष धर्म का होता है, सत्य का होता है और सबके कल्याण का होता है, वो निश्चित रूप से पक्ष अच्छा होता है। हमारा वही पक्ष है।
साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने कहा कि प्रदेश में पूर्व सी एम शिवराज सिंह का काम सबको दिखता है। साथ ही कांग्रेस के दस साल भी जनता को याद है। कांग्रेस की सरकार आते ही प्रदेश में चल रही जन कल्याणकारी योजनाओं को बंद कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि प्रचार प्रसार की हमारी तैयारी पूरी हो गई है। नेतृत्व ऐसा होना चाहिए जो कि जनता से संपर्क में रहे। हम जल्द ही अपना एजेंडा जनता के सामने रखेंगे।
हम जल्दी से ही आपके समक्ष उसको प्रस्तुत करेंगे पूरे पॉइंट वाइज। और जो उन्होंने किया है, शिवराज जी ने जो किया है वो सबको प्रत्यक्ष दिखता है। उन्होंने दस वर्ष जो शासन किया, उसके बाद सोलह वर्षों का जो गैप रहा, दस वर्षों के शासनकाल में उन्होंने जो किया वो जनता ने देखा है, भोगा है। लेकिन उसके बाद जो भाजपा ने किया, हमारे मुख्यमंत्री जी शिवराज जी ने किया, हमारे भाजपा के लोगों को लोगों ने जो शासन किया है वो जन जन तक और मन मन तक वो पहुंचे हैं। कांग्रेस ने अभी जो तीन चार महीने से वो उनकी सत्ता आई है, उन्होंने पूरी तरह से जो एक सर्वजन हिताय जो कल्याणकारी योजनाएं थी उनको बंद किया है। तो ये भी समाज के समक्ष है और मैं पूरा विधिवत आपके समक्ष ये लाने वाली हूँ।
प्रज्ञा ठाकुर ने कहा कि मुझे तोड़ा फोड़ा गया, पता नहीं आज जिंदा कैसे हूं, लेकिन जब तक हूं देश के लिए लड़ती रहूंगी। उन्होंने मुस्लिम समाज को संदेश दिया है कि वे भी इसी धरती के पुत्र हैं। देश को परम वैभव तक ले जाने के लिए सभी के सहयोग की जरूरत है। कुल मिलाकर साध्वी प्रज्ञा उन्हीं मुद्दों को जनता के बीच लेकर जाने वाली हैं जिसे लेकर भाजपा अक्सर दिग्विजय को निशाना बनाती आई है। Bureau report, M P news, Bhopal.